समझदार बहू। शाम को गर्मी थोड़ी कम हुई तो मैं पड़ोस में जाकर निशा के पास बैठ गई। उसकी सासू माँ कई दिनों से बीमार है। सोचा खबर भी ले आऊंगी और मिलना भी हो जाएगा। मेरे बैठे बैठे उसकी तीनों देवरानियां भी आ गईं। अम्मा जी कैसी हैं? शिष्टाचारवश पूछकर इत्मीनान से चाय पानी पीने लगी। फिर एक एक करके अम्मा जी की बातें होने लगी। सिर्फ शिकायतें ही शिकायतें। जब मैं आई तो अम्मा जी ने ऐसा कहा, वैसा कहा, ये किया, वो किया। आधा घंटे बाद तीनों यह कहकर चली गईं कि उनको शाम का खाना बनाना है, बच्चे इंतजार कर रहे होंगे। कोई भी अम्मा जी के कमरे तक भी नहीं गया। उनके जाने के बाद निशा से पूछ बैठी, निशा, अम्मा जी आज एक साल से बीमार हैं और तेरे ही पास हैं। तेरे मन में नहीं आता कि कोई और भी रखे या इनका काम करे? माँ तो सबकी हैं। उसका उत्तर ऐसा था जिसकी मैंने कल्पना भी नहीं की थी। वह बड़े प्यार से बोली, बहन जी, मेरी सास सात बच्चों की माँ है। अपने बच्चों को पालने में, उनको अच्छी जिंदगी देने में कभी भी उन्होंने अपने सुख की परवाह नहीं की। अपनी खुशियों के बारे में सोचने का वक्त ही नहीं मिला अम्मा जी को। सभी बच्चों की अच्छी तरह से परवरिश की उन्होंने। ये जो आप देख रही हैं ना, मेरा घर, पति, बेटा, शानो शौकत सब मेरी सासू माँ की ही then है। वैसे सबकी अपनी अपनी समझ है। मैं तो सोचती हूँ इन्हें क्या क्या खिला दूं, कितना सुख दूं। मेरे बेटे बेटी अपनी दादी माँ के पास सुबह शाम बैठते हैं। उन्हें देखकर वो मुस्कुराती हैं। अपने कमजोर हाथों से वो उनका माथा, चेहरा और शरीर सहलाकर उन्हें जी भरकर दुआएं देती हैं। जब मैं इनको नहलाती हूँ, खिलाती पिलाती हूँ और इनकी सेवा करती हूँ तो जो संतुष्टि के भाव मेरे पति के चेहरे पर आते हैं, उसे देखकर मैं धन्य हो जाती हूँ। मन में ऐसा एहसास होता है जैसे दुनिया का सबसे बड़ा सुख मिल गया हो। और फिर वह बड़े ही उत्साह से बोली, एक बात और है, ये जहां भी रहेंगी घर में खुशहाली ही रहेगी। ये तो मेरा तीसरा बच्चा बन चुकी हैं। और यह कहकर वो सुबक सुबक कर रो पड़ी। मैं इस जमाने में उसकी समझदारी देखकर हैरान थी। मैंने उसे अपने गले से लगा लिया और मन ही मन उसे नमन किया, उसकी सराहना की कि कैसे कुछ स्वार्थी और अपने ही लोग तरह तरह के बहाने बना लेते हैं तथा अपनी आज़ादी और ऐशो आराम के लिए अपनी प्यार एवं ममता की मूरत को ठुकरा देते हैं।